असलाम अलेकुम आज के इस वीडियो में हम एक सिंपल सा प्रोग्राम करेंगे जो सिंपल प्रोग्राम क्या करेंगा कि हम एक स्माल अलफाबेट देंगे उसको कनवर्ट करेंगा कैपिटल अलफाबेट में सब्सक्राइब करें कि अगर मैं यहां पे input दे रहा हूँ A तो इसका answer आएगा capital A अगर मैं input देता हूँ B, small B और इसका answer आएगा capital B तो यह चीज़ करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा सबसे पहले हमें पता होना जाएगे कि जो हमारा small A है उसका ASCII code कितना है उसका ASCII code है सेवैंटी, 97 और उसके बाद जो हमारा capital A है उसका ASCII code कितना है इसका ASCII code है 65 तो अगर हम इन दोनों का difference देखें कि इन दोनों में difference कितना है तो इन दोनों का जो difference है वो है हमारा 32 तो अगर हम small A को convert करना चाहते हैं capital A में तो simple हमारी logic क्या होगी कि हम जो input देंगे उस input में से 32 को करेंगे minus तो हमारा जो result आएगा वो capital A आजाएगा right simple सी इसकी logic है क्या करेंगे कि जो हम input देंगे small alphabet उसको minus करेंगे 32 से जैसे हम 32 से minus करेंगे तो हमारा जो answer आएगा वो 65 आजेगा सबोज मैं input दे रहा हूँ B तो उसका code क्या है 98 और अगर उसमें से मैं 32 को करता हूँ minus तो हमारा answer आएगा 66 और 66 हमारा capital B का code है so let's coding करते हैं मैं इनको comment कल भुषाटी error ना ले coding सबसे पहले क्या करते हैं simple सा एक input लेते हैं move AX में service routine 01 और interrupt 21 को call करवाता हूँ यह क्या करेगा simple एक input लेका और इस input को store कहां पर करवाएगा मैं मेरे खेल में last video में बताया था कि AL register में जो भी input देते हैं AL register में store हो जाता है तो सबसे पहले जो input वो देता है वो AL register में store होगा उसको मैं move गरवाता हूँ DL register में ठीक है DL register में move हो गया अब input कहां पर पड़ा है हमने क्या करना है जो उसने input दिया है उसमें से हमने minus करना है कितना 32 32 हम minus करेंगे तो हमारा answer एक मिसाल है a दे रहा है small a दे रहा है input तो हमारा 32 minus करने के बाद input आएगा 65 जब हमारा 65 input आएगा तो हम print की instruction देंगे तो जो हमारा capital A है वो print हो जाएगा तो अब मैं print की instruction देता हूँ move AH में 02 service routine और interrupt 21H ओके मेरे ख्याल से तो आपको यह logic समझ में आ गही होगी तो let's check चेक करके दिखाता हूँ आपको के हो रहा है के नहीं हो रहा तो input A और उसका result capital में आगा जबारा चेक करते हैं ओके load करता हूँ load हो गया B और इसका answer capital तो अगर मैं चाहता हूँ कि मैंने ना यह जो input है वो पांच छे characters को चेक करना है तो मैं simple इसमें loop लगाता हूँ loop suppose मैं कर देता हूँ LO और इसका label लगा देता हूँ यहां पे LO और cx register में move कर देता हूँ क्या करे उतनी दफ़ा ही चले जितनी दफ़ा मैं cx register के अंदर कोई value move करवाँगा तो यह जो loop है वो 5 दफ़ा चलेगा 5 दफ़ा चलेगा तो इसका क्या मुदलब है हमसे 5 जो small characters है वो लेगा और 5 का ही capital print करवाएगा तो एक input लेगा उसका capital print करवाएगा मैं देता हूँ A capital print करवादी है trouve Plan 12 capital print हो गया मैं देता हूँ E capital print हो गया और यह 5 input इसने यह दे अूगे बहुत सिंपल सी इसकी logic है अगर मैं चाहता हूँ कि मैं capital में चीज़ दूऊ वो print हो जाए small a में, तो simple मैं क्या करूंगा, कि add instruction दूँगा, add instruction क्यों दूँगा, अगर मैं capital में a दे रहाँ, ठीक है, capital a है, तो इसका जो code है, वो क्या है, 65 है, तो मैं इसको convert करना चाहता हूं, किसमें small a में, तो इसको convert करने के लिए क्या करना पड़ेंगा, 65 में 32 add करूंगा, तो हमारा answer क्या आजएकर 72, और जो 72 है, वो किसका code है, वो smart a का code है, simple, यहां पे हम add की instruction दे रहेंगे, so let's check, okay, मैं देता हूँ capital B, इसका code print हो गया, यह पांच दफा हमसे लेगा, मैं capital B देता हूँ, C, capital Z, okay, capital X, okay, देखें, रिल्कुल जबदस work कर रहा है, मुझे अमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो, तो आप इसको जरूर शेयर कीज़ेगा, और अगर आपको इन जो भी मैं प्रोग्रम्स बनाता हूँ, उनकी आपको coding चाहिए, आपको source code चाहिए, तो वो भी मैं आपक सकता हूँ, आप कमिट में अपना email address ले दिकिएगा, मैं आपको यह सारा source code जो भी है, जो triangle of stars है, जो हमने यह characters count का program देखा था, यह capital और small alphabet का program है, इन सब का मैं आपको source code से एंट करूँगा, so thank you for watching this video and Allah Hafiz.